हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey. आज हम जिस व्यक्तित्व पर चर्चा करने जा रहे हैं, बिल्कुल ये वो व्यक्तित्व हैं जो किसी भी प्रकार से आप भारत के अंदर ही क्या पूरे विश्व में पहचान के मोहताज नहीं है, और भारत में इन्हें आधुनिक भारत के पितामह के रूप में या फिर भारतीय आधुनिक सुधारीकरण जो है, जिसे आप पुनर्जागरण कहते हैं, पुनर्जागरण के पितामह के रूप में कहा जाता है या देखा जाता है। तो आज हमारी चर्चा इनके ऊपर रहेगी, लेकिन चर्चा क्यों रहेगी उसका कारण आप यहाँ पर अगर हेडिंग ठीक से पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसमें आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि raja ram mohan roy की जीवनी दिखाई जाएगी कर्तव्य पथ पर। आपको मालूम है कि जो राजपथ था उसका नाम बदल करके कर्तव्य पथ कर दिया गया है, और इस कर्तव्य पथ पर अभी हाल ही में आपको यहाँ पर माध्यम से पता चला होगा, विभिन्न माध्यमों से पता चला होगा, और हमारे प्रोग्राम क्विक न्यूज़ के माध्यम से भी आपको पता चला होगा कि इस पर जो है एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, एक जीवनी के लिए नाट्य मंचन किया जा रहा है। तो ये नाट्य मंचन क्यों किया जा रहा है, आखिर raja ram mohan roy जी की जीवनी यहाँ पर क्यों दिखाई जा रही है, इसके पीछे क्या कारण है, उसको हम लोग तो जानेंगे ही लेक्चर के अंत तक पहुंचते पहुंचते। किंतु आज हम विशेष रूप से इन्हीं व्यक्तित्व के बारे में कुछ पॉइंट्स को या कुछ चीज़ों को पॉइंट वाइज समझने का प्रयास करेंगे। वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो आज के इस लेक्चर में मैं आपको ये बताने का प्रयास करूंगा कि किन परिस्थितियों में पुनर्जागरण की कल्पना की गई है, और न सिर्फ कल्पना की गई है और काफ़ी हद तक उसको प्रैक्टिकली जो है वो सामने भी रखा गया है, लोगों को महसूस कराया गया है और प्रत्यक्ष करवाया गया है उसे। तो इसे समझने का प्रयास करेंगे। और वैसे भी इस पर कह सकते हैं कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो प्रीलिम्स हो, चाहे मेंस हो, या फिर आ, आ, निबंध लेखन हो, या फिर आपका जो है इंटरव्यू का सेक्शन हो, कहीं से भी यहाँ पर प्रश्न पूछे जाने की संभावना आपको बन ही जाती है। तो इस पर आज एक हम थोड़ी व्यापक चर्चा करने वाले हैं, और आपसे भी जो भी आपके मन में व्यू आते हों हमारे सम्मानी raja ram mohan roy जी के विषय में, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताते रहिएगा, लाइव चैट में कमेंट करके बताते रहिएगा, ठीक है। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है, हम बात करने जा रहे हैं raja ram mohan roy की। तो आप सब लोगों को मालूम है ये जो है ram mohan roy, इनका पूरा नाम है, लेकिन उनके नाम के आगे ये राजा जो शब्द है ये एक टाइटल के रूप में लगता है। 1830 में जब वो अकबर द्वितीय के रिप्रेजेंटेटर के तौर पर या फिर एनवॉय के तौर पर, राजदूत के तौर पर लंदन भेजे गए, ब्रिटेन भेजे गए, तो वहाँ जाते समय इनको ये राजा की उपाधि दी थी, दी गई थी। ये राजा की उपाधि किसने दी थी ये सब आप लोगों को मालूम है। ये दी थी आ, मुगल सम्राट या मुगल बादशाह कह सकते हैं, मुगल बादशाह जिनका नाम था अकबर द्वितीय, ठीक है, अकबर सेकेंड। तो अकबर सेकेंड जो है उनको, उन्होंने ये इनको राजा का टाइटल दिया है। तो ये एक प्रकार का टाइटल है, बट हम चर्चा इस टाइटल के ऊपर नहीं करने जा रहे हैं। वैसे ये मतलब आज के समय में कह दिया जाए तो राजा जैसे घराने से ही बिलोंग करते थे। वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो काफ़ी संपन्न परिवार से थे। और जब इनका जन्म हुआ 22 मई, ठीक है, 22 मई, ये डेट आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी ज़रूरी है, मई 22 1772। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो 1772 से लेकर के अभी 2022 तक 250 इयर्स हो चुके हैं, 250 वर्ष। तो अब आप जो 2022वां वाला जो वर्ष है ना, 2022वां वाला जो वर्ष है, ये इनकी जन्म वर्ष के रूप में 200 यानी 250, 250 यानी कि 250 वर्ष पूरे होने का है। तो जब ये मई में जब इनका जन्म दिवस मनाया गया था तो उस समय ही भारत सरकार की तरफ से ये वाला जो वर्ष है, इस पूरे वर्ष को यानी कि जब तक ये दो सौ इक्यावनवें साल के नहीं होंगे या दो सौ इक्यानवा जन्म दिवस जब तक नहीं मनाया जाएगा तब तक का जो एक साल है वो एक साल 250वीं जयंती के रूप में सेलिब्रेट किए जाने के लिए है। और इसी चीज़ को सेलिब्रेशन के तौर पर यहाँ पर एक बार रिप्रेजेंट भी किया गया है। तो क्या जिस दिन इनका जन्म था उस दिन इस चीज़ को नहीं किया गया था? एक्चुअली उस समय तक ये कर्तव्य पथ नहीं था। बाद में आपको मालूम है कि कर्तव्य पथ बना है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था, तमाम सारे चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिले हैं। और फिर अब यहाँ पर इसी कर्तव्य पथ पर एक ऑडियो वीडियो क्लिपिंग के माध्यम से इसको जो है नाट्य मंचन देने का प्रयास किया जा रहा है। इसके ऊपर सेशन के अंत पे चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल आपको ये पता चल गया कि हम क्यों इस चीज़ को आपके समक्ष लेकर के आ रहे हैं और क्यों आपके लिए raja ram mohan roy जी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, raja ram mohan roy. अब क्योंकि इनका नाम बहुत बड़ा है इसलिए मैं बीच बीच में केवल श्री रॉय के नाम से इनको संबोधित करूंगा या राजा राम के नाम से ही संबोधित करूंगा, तो आप समझ ही जाएंगे इनके विषय पर चर्चा हो रही है। ठीक है, अगर हम यहाँ पर एक किताब का रेफरेंस लें जो कि यहाँ पर आपको दिख रही है, मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया। आज जिस आधुनिक भारत में हम जी रहे हैं ना, ये ऐसे ही यूं ही नहीं मिल गया हमको, बहुत त्याग परित्याग करने के बाद मिला है और बहुत सारे लोगों की दूरदर्शिता का परिणाम है जिस आज भारत में हम सुकून से रह रहे हैं। तो बेसिकली यहाँ इस किताब में, ये रामचंद्र गुहा जी की किताब है जिसे आप अपने व्यूज़ क्लियर करने के लिए स्टडी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें से एक किताब का नाम मैंने आपको यहाँ पर प्रदर्शित किया है, मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया। ये जो किताब है मेकर्स ऑफ मॉडर्न इंडिया, इसमें आ, सिर्फ इन्हीं के व्यक्तित्व के बारे में नहीं है, अन्य लोगों के बारे में भी है, लेकिन इसमें लिखते हुए गुहा जी कहते हैं कि ये एक ऐसी पर्सनैलिटी है जिन्होंने आ, मतलब एक कंजेशन ईयर होता है जिसको आप बोलते हैं, ये वो टाइम है जिस समय मुगल बादशाहत भी है आप देख रहे हैं, और ये वो टाइम भी है जिस समय ईस्ट इंडिया कंपनी भी अपने आप को वो भी अपनी दूरदर्शिता को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही है, प्रदर्शित कर रही है, कुछ इस प्रकार से रख रही है कि आ, वो ये समझ रही है कि भारत में एक लंबे समय तक वो पाँव पसार सकती है। तो वो वो दौर है, आप समझिए। और उस दौर में एक ऐसे व्यक्ति हैं जो इन दोनों चीज़ों को भाप रहे हैं, मुगल सल्तनत ख़त्म होगी, ये जो आपकी ब्रिटिश कॉलोनिज्म है ये थोड़ा बढ़ेगा, ऐसे में भारत की कंडीशन क्या होगी, भारतीय लोगों का क्या हालचाल होगा, कैसे जिएंगे। तो ये वो व्यक्ति हैं, ये वो नेशन मेकर हैं, ये वो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री मेकर हैं जिन्होंने आ, मतलब कह सकते हैं जो आधुनिकीकरण है, धार्मिक रूढ़िवादिता है, ठीक है, इन सब चीज़ों को बहुत ही व्यापक तरीके से देखा है, ठीक है। तमाम प्रकार की जो पारंपरिक जो चीज़ें हैं उसको चुनौती दी हैं, तमाम प्रकार की परंपराएं हैं परंपराएं हैं उनको इन्होंने चुनौती दी हैं, ठीक है। और इनसे दो चार होते हुए आधुनिक भारत के निर्माण की बात करी गई है। इन सब चीज़ों पर फोकस डाला गया है इस किताब में, तो आप इसका रेफरेंस लेकर के पढ़ सकते हैं, किताबें और भी हम बताएंगे। लेकिन अपने आप में इनका व्यक्तित्व जो है वो निश्चित तौर पर एक राष्ट्र निर्माता के तौर पर देखा जा सकता है। राष्ट्र निर्माता वैसे तो भारत के सभी लोग हैं, लेकिन एक होता है जिसे हम बोलते हैं ना, ट्रेन भी, ट्रेन तो पूरी ही ट्रेन होती है, लेकिन उसमें जो सबसे आगे लगा होता है इंजन, जब तक इंजन काम नहीं करेगा तब तक दूसरे डिब्बे काम नहीं कर पाते। तो कुछ इसी तरीके की चीज़ है, ये उसी रेलगाड़ी के वो इंजन है जिन्होंने भारत को एक आधुनिक भारत की ओर पथ प्रदर्शक के रूप में प्रस्तुत किया है, ठीक है, अपने आप को। तो इसी के बारे में हम आज यहाँ डिस्कशन करने जा रहे हैं, इसी पॉइंट पर हम डिस्कशन कर रहे हैं और समझेंगे कि उनकी उनकी जो सोच है, उनके जो विचार हैं, उनके विचार के ऊपर कुछ जो चिंतन है उसको भी हम प्रकट करने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ आपको इनके पीछे चिंतन का मतलब दार्शनिक जो सोच है, फिलोसॉफिकल थॉट्स जो हैं, ऐसा उन्होंने क्यों किया होगा या क्या उनके इसके इसके पीछे उन करने के उनके विचार रहे होंगे, उनके उन्होंने जो भी काम किए उसके ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा। तो आप इसको थोड़ा सा धैर्यपूर्वक सुनिएगा। और इसके लिए मैं आपको बता दूं, अभी थोड़े दिन पहले हम लोगों की एक मैंने एक किताब कवर करी थी आप लोगों के लिए, पूरा एमसीक्यू बेस्ड पूरी बुक कवर करी थी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के लिए, विपिन चंद्रा जी की पूरी किताब मैंने कवर करी है। उसमें उसमें भी चैप्टर्स आए थे, जब रिफॉर्मर्स के जो चैप्टर आए थे अट्ठारह सौ अट्ठावन के बाद में धार्मिक सुधार आंदोलन चलने से पहले जिन सुधारवादियों के उसमें नाम लिए गए थे, जिसमें ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम हो, उनसे पहले, हालांकि उन्हीं के समय के हैं, उनसे पहले आप raja ram mohan roy जी के बारे में पढ़ते हैं, उसमें मैंने केशव चंद्र सेन जी के बारे में भी आपको बताया हुआ है। तमाम सारे जो रिफॉर्मर्स थे, विवेकानंद जी का नाम लेकर के उन, तो वो सब चीज़ें मैंने कवर करी हैं। और आपको मैं सजेशन देना चाहूँगा कि इनके बारे में और गंभीर तरीके से अगर आप पढ़ना चाहते हो तो उस किताब को भी पढ़ सकते हो, जो कि विपिन चंद्र जी की आधुनिक भारत का इतिहास है, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, उसको मैंने भी कवर कराया, आप स्वयं भी उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। तो इसके ऊपर चर्चा रहेगी। स्वाभाविक सी बात है कि ये उन लोगों में से नहीं है जो किसी जाति प्रथा में बंध जाएं, ठीक है, जो किसी रंग भेद में फंसे रह जाएं, रंग भेद में फंसे रह जाएं, जो ऊंच नीच में फंसे रह जाएं, ऊंच नीच के विचार में फंसे रह जाएं, ये उन लोगों उन लोगों के व्यक्तित्व में से नहीं है जो अमीर और गरीबी में, अमीरी और गरीबी में भेद करते हों या अमीर और गरीब में भेद करते हों, ये उनमें में से भी नहीं है।
ठीक है, ये भेद करते हैं शिक्षा और अशिक्षा में, ये भेद करते हैं शिक्षा और अशिक्षा में, इसमें भेद करते हैं और करना भी चाहिए। शिक्षा को वो श्रेष्ठ मानते हैं, अशिक्षा को वो निम्न मान रहे हैं। ये भेद कर रहे हैं समानता और असमानता में, समानता और असमानता में करना भी चाहिए। समानता सबको चाहिए, असमानता का विरोध करना चाहिए। ठीक है, तो इस तरीके से जो विचार है वो लेकर के यहाँ पे प्रस्तुत हो रहे हैं। तो ये कौन है, इनके बारे में हम लोग जानेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि इनका जन्म जो है 22 मई 1772 को हुआ था और उस समय अगर देखा जाए तो ये जो आ, इनका जो जन्म है ये एक बहुत ही संपन्न परिवार में हुआ है। संपन्न परिवार, इनके जो पिता हैं, माता पिता हैं, यानी इनका जो परिवार है ये काफ़ी संपन्न है, मतलब धनाढ्य है। कोई ऐसा नहीं है कि मतलब कई सारे ऐसे रिफॉर्मर्स रहे हैं, आपने स्टोरी सुनी होगी, तो ये ऐसे नहीं है, संपन्न परिवार से है। और मजे की बात तो ये है कि ऑर्थोडॉक्स फैमिली से रिलेट करते हैं, मतलब इनका परिवार उस समय की रूढ़िवादिता के चरम पर छू रहा है। रूढ़िवादिता, रूढ़िवादी है परिवार जो है वो कैसा है, परिवार जो है वो रूढ़िवादी है। अब आप सोचिए जो परिवार रूढ़िवादी हो और वहां से कोई व्यक्ति निकल करके रूढ़िवादिता का ही विरोध करे, ये कितना कठिन हो सकता है किसी भी व्यक्ति के लिए। ठीक है, ये कितना कठिन हो सकता है किसी भी व्यक्ति के लिए, आप सोचिए। तो बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन में एक जगह है, एक जिला है जिसे आप हुगली के नाम से जानते हैं, हुगली। इसी हुगली के Radhanagar प्रोविंस में, Radhanagar में इनका जन्म हुआ था। और आप बिलीव नहीं करना चाहेंगे शायद इस चीज़ पे आपका भरोसा ना हो कि ये कैसे संभव हो सकता है। एक तो यही भरोसा ना करने वाली चीज़ है कि आप जिस परिवार से, कई लोग सोचते हैं मैं क्या करूं। देखिए ये आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब आप तैयारी करने चलते हैं, जब आप समाज सुधार करने चलते हैं, और मज़े की बात तो है जब आप ऑफिसर बन जाएंगे तो एक कंडीशन आएगी ना आपके पास में कि क्या करें, पूरा तंत्र ही भ्रष्ट है, इतने बड़े तंत्र से हम अकेले कैसे पंगा ले सकते हैं। मैं आपको इसकी स्टोरी बताऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से इन्होंने आ, कुछ लोग इनको जो है, मतलब ये अजीब अजीबोगरीब शब्द है, हमारे यहाँ बोलने की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन इसका कुछ लोग अतिशय दुरुपयोग करते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं ये अंग्रेजों के चमचे थे। मैं उन्हें भी बोलना चाहूँगा कि आ, ऐसा उन्होंने क्यों कहा होगा, पर वो बिल्कुल ही नाजायज़ शब्द हैं। ऐसे शब्दों का प्रयोग ऐसे महान व्यक्तित्व के लिए किया जाना मुझे लगता है अपराध से तो कम नहीं होना चाहिए। बाय द वे मैं उस उस डिस्कशन में नहीं जाना चाह रहा हूँ, लेकिन जिक्र जरूर करूंगा अभी थोड़ी देर बाद। तो Radhanagar में जन्म लेते हैं और आप देखिए रूढ़िवादी परिवार से हैं, और इनका जो आगे चल कर के चल चल करके जो लाइफ की जो पहचान है, जिस वजह से हम इनको जान रहे हैं, वो यही है, इसी रूढ़िवादी विचार, रूढ़िवादी रूढ़िवादी जो विचार है, इसी रूढ़िवादी विचार का इन्होंने भयंकर विरोध किया है। मतलब एक तो होता है ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि हमारे माता पिता से हो सकता है कि हम थोड़ा आधुनिक युग में जीते हैं और हमारे माता पिता उस आधुनिक युग के हिस्से ना रहे हों, तो हमारे सोच और उनकी सोच में कुछ अंतर देखने को संभवतः कभी कभी मिल जाता है। कोई ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो, कई बार ऐसा नहीं भी होता है। तो हमें लगता है कि हम माता पिता के अगेंस्ट में जा करके उनके विचारों का गैर सम्मान करते हुए हम आगे कैसे बढ़ेंगे। यहाँ मैं आपको गैर सम्मान वाली बात नहीं बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ सही क्या है और गलत क्या है, और गलत को, जो गलत है उसको अपने समकालीन लोगों, अपने समकक्ष लोगों, अपने से कम और अपने से बड़े लोगों के प्रति अगर उसका विरोध करना हो तो किस प्रकार से किया जा सकता है, इसकी लाइफ में आपको बहुत जरूरत पड़ेगी। और खासकर तब जब आप एक ऑफिसर बन करके डेवलप हो रहे होंगे तो तो बहुत ही ज़्यादा जरूरत पड़ेगी। तो डेफिनेटली आपको कहा जाएगा कि आप, आपका जो तंत्र है वो बहुत बिगड़ा हुआ है, कैसे आप संभालोगे, सब लोग मिले जुले हुए हैं, सब भ्रष्टाचार में, आप कहाँ सुधारने जुड़ रहे हो। सो इनकी पहचान इसी चीज से। अब रूढ़िवादी विचार जो है वो कई चीजों के कई मतलब इससे इस तरीके का जब विचार होता है ना तो कई तरीके की कुरीतियों का स्रोत बन जाता है। फिर वो चाहे धार्मिक हो, धार्मिक कुरीतियां हो, सामाजिक कुरीतियां हो, सामाजिक सामाजिक कुरीतियां हो, या फिर आप यूं कह सकते हैं कि किसी प्रकार की व्यक्तिक कुरीतियां हो, पर्सनली व्यक्तिक कुरीतियां हो, लैंगिक कुरीति हो, लैंगिक, ठीक है, मतलब तमाम प्रकार की प्रथाओं का ये जन्म होना शुरू हो जाता है जब हम रूढ़िवादी विचारधाराओं से ग्रसित होने लगते हैं। और ये वो समय है जिस समय धर्म चरम पर है, धर्म की कट्टरता चरम पर है। और सिर्फ एक धर्म की बात नहीं है, अनंत मतलब जो दूसरे धर्म है, दूसरे धर्म भी उतना ही एक दूसरे के प्रति अग्रेसिव है। मजे की बात तो यह है कि धर्म के नाम पर कुरीतियां पूरी ज्यादा व्याप्त हो चुकी हैं। सो ये एक रिफॉर्म जो है वो न सिर्फ इन सारे क्षेत्रों में लेकर के आते हैं, बल्कि धार्मिक जो विचारधारा है वो धर्म का विरोध नहीं कर रहे हैं। आपको यहां पर ध्यान रखना है, इनको सोशल रिफॉर्मर के साथ साथ रिलीजियस रिफॉर्मर के रूप में भी जाना जाता है, धार्मिक सुधारकर्ता के रूप में भी जाना जाता है। ये धार्मिक सुधार क्या होता है तो उसको उसको आप तभी समझ सकते हो जब धर्म को ठीक तरीके से समझते हो। वास्तविक रूप में धर्म जो है, धर्म क्या है वास्तविक रूप में? जब कोई व्यक्ति किसी धर्म को आप पंथ से थोड़ा सा रिलेट कर सकते हैं, हालांकि ऐसा नहीं है कि दोनों एक जैसे ही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पंथ से धर्म का स्रोत होते हुए हम देख सकते हैं। आपके मन में जो विचार होते हैं, फिर वो विचार लोगों को पसंद आने लगते हैं और फिर आप उसको उसको फॉलो करने लगते हैं। अंततः अगर हम यूं सोचें कि किसी व्यक्ति को मानव बने रहने के लिए, किसी मानव को मानव के तरीके से व्यवहार करने के लिए जिस प्रकार के नियमों, बंधनों और इन प्रकार की चीज़ों का जो रीति रिवाजों का सहारा लेना पड़ता है, वो सब धर्म के अंतर्गत आ जाते हैं।
फिर कभी कभी इन धर्मों में कुरीतियां भी शामिल हो जाती हैं। अरे भाई, आप इस चीज को ऐसे करके सोचिए ना, गुरु नानक ने ये तो नहीं कहा होगा संभवतः कि हमारे नाम से एक अलग से सिख धर्म चलाना है आपको। गौतम बुद्ध ने यह नहीं कहा होगा कि हमारे नाम से एक आप बौद्ध धर्म चलाइएगा। महावीर स्वामी ने यह नहीं कहा होगा कि हमारे नाम से एक आप जैन धर्म चलाइएगा। तो ये सब क्या है? ये उनके विचार हैं, उनके फॉलोअर्स जो उस चीज को समझते हैं कि हाँ, इस दिशा में चल करके मानव जब आगे बढ़ता है तो एक पर्टिकुलर विचार को अपने साथ लेकर के आगे बढ़ रहा होता है और उस विचार से उसका कल्याण संभव है, या फिर जैसे कि हम कह सकते हैं मोक्ष संभव है इत्यादि। लेकिन इसी क्रम में, इसी सीख में कई बार क्या हो जाते हैं, कुरीतियां आ जाती हैं और ये कुरीतियां भी उसी वर्ग के लोग ही लेकर के आते हैं। तो ऐसे ही यहां पर भी है, इसको रिफॉर्म करने की, तो जो कुरीतियां हैं वो हटाना है, प्योरिटी लेकर के आती है, प्योरिटी ऑफ रिलीजन जो है वो यहां पर शो करना चाहते हैं हमारे raja ram mohan roy जी। अब उसमें सामाजिक कुरीतियां हो, जैसे कि आपने सुना होगा यहाँ पर सती प्रथा के बारे में। सती प्रथा, अब सती प्रथा को एक सामाजिक कुरीति के रूप में भी देखा देखा जा सकता है और एक लैंगिक कुरीति के रूप में भी देखा जा सकता है कि आखिर सती प्रथा है। बाय द वे, मान लेते हैं एक पल के लिए कि सती प्रथा एक अच्छा सिस्टम था। बाय द वे, वैसे तो मैं इसके बिल्कुल पुरजोर विरोध में हूं, लेकिन एक पल के लिए मान भी लेता हूं कि ठीक है ये था, तो फिर एक ही व्यक्ति के लिए क्यों था? ये तो दोनों के लिए होना चाहिए। तो इस पे तमाम सारे लोग तर्क देते हैं कि सती प्रथा इसलिए जरूरी होती थी क्योंकि उस समय के जो लोग थे, जैसे कि तमाम सारे मुगल शासक रहे हैं, तमाम सारे लुटेरे रहे हैं और तमाम सारे जो स्त्री का शोषण करने वाला जो एक वर्ग है वो रहा है। जब ये पहचान लेता है, जब ये पा लेता है कि उसके पति की मृत्यु हो गई है, तो उस स्त्री को अपना समझने शुरू कर देते हैं और उसका शोषण करने का प्रयास करते हैं। तो कई लोगों का यह तर्क होता है इस वजह से स्त्री को सती हो जाना चाहिए, या फिर ये स्त्री की स्वयं की इच्छा होती है कि वो सती हो जाए। और मुझे नहीं लगता है कि ये ये सही तरीका है। और फिर ऐसे समाज को भी थू है, ऐसे समाज को भी धिक्कार है जहां एक निसहाय, यदि वैसे स्त्री तो निसहाय कहना अच्छी अच्छी बात नहीं है, लेकिन जब कहीं कोई स्त्री निसहाय है तो क्या ये एक मौका है? ये मौका नहीं है, ये एक जिम्मेदारी हो जाती है। जब कहीं पर भी स्त्री एक असहाय स्थिति में है तो ये किसी भी समाज के लिए वो मौका नहीं होनी चाहिए, अपॉर्चुनिटी नहीं होनी चाहिए, बल्कि एक जिम्मेदारी होनी चाहिए। तब वो स्त्री जो है उस समाज की जिम्मेदारी हो जाने, और जब वो समाज की जिम्मेदारी होगी तो ऐसी सती प्रथाओं की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यही चीज यहां पर समझाने का प्रयास इन्होंने भी किया है तमाम सारे लोगों को, कुछ को समझ में आया, कुछ को नहीं समझ में आया। तो इनके प्रारंभिक जीवन कुछ इसी तरीके का है। अच्छा, मजे की बात तो यहां पर और मैं आपको बता दूं इनके प्रारंभिक जीवन के बारे में कि जैसे मैंने बताया कि समाज जो है, इनका परिवार जो है वो रूढ़िवादी परिवार है। अब ये जो रूढ़िवादी परिवार है ना, इसमें रूढ़िवादिता के कुछ एग्जाम्पल्स दे देता हूं मैं। बाल विवाह इनका खुद का हुआ, इनका खुद का बाल विवाह हुआ।
बहुविवाह, इनका खुद का बहुविवाह हुआ। बहुविवाह समझते हैं ना, बहुविवाह, एक से अधिक बार विवाहित होना। इनके इनकी तीन शादियां हुई, इनकी तीन शादियां हुई। दूसरे वाले से इनकी दो संतान हुई। पहली वाली जो आ, इनकी पत्नी थी वो नौ साल में इनकी शादी जब होती है तो वो उसकी मृत्यु हो जाती है। दस साल में दूसरा इनका विवाह होता है, उसके बाद तीसरा भी इनका विवाह होता है। अब ये खुद ही छोटे हैं, बचपन में हैं, छोटे हैं ये, चौदह साल के अंतर्गत इनके सारे विवाह हो गए, ये खुद ही छोटे हैं। हालांकि चौदह वर्ष की उम्र में जब ये थे, तो एक पॉइंट यहाँ पर आपको और याद रखना है कि चौदह वर्ष की उम्र में जब ये थे तो इन्होंने अपने इन्होंने अपने पिता से आ, ये रिक्वेस्ट करी कि हम मॉन्क बनना चाहते हैं, हम साधु बनना चाहते हैं, हम ये जो समाज है ना, इस समाज के साथ नहीं जुड़ना चाहते। ये मॉन्क बनने का मतलब अपने पिता से रिक्वेस्ट करते हैं, बट इनके पिता जो है उस चीज़ को अनएक्सेप्ट कर देते हैं, मानना से मानने से मना कर देते हैं, ठीक है। पर यहाँ एक चीज़ मिसिंग है, रमाकांतो राय, रमाकांतो रॉय इनके पिता हैं, और ये जो रमाकांतो रॉय हैं ये मना कर देते हैं कि भाई ये सब चीज़ें नहीं चलेंगी। हालांकि फिर इनको उच्च शिक्षा, क्योंकि पैसे रुपए की कमी नहीं थी, संपन्न परिवार से थे, तो उच्च शिक्षा के लिए इनको आ, आ, बनारस भेजा गया। वहां से उन्होंने वेदों का अध्ययन किया। फिर ये पटना चले गए, वहां से अरबी वगैरह उन्होंने सीखी। और इतना ही नहीं, बड़े होने पर इनको विदेश भी भेजा गया और इन्होंने फिर हिब्रू भाषा भी सीखी है। तकरीबन एक दर्जन से अधिक भाषाओं के ज्ञानी है ये। तो आखिर इन भाषाओं का ज्ञान क्यों, क्या जरूरत थी, क्या रीजन है कि ये इतने सारे भाषाओं को समझना चाह रहे हैं? और सिर्फ समा मतलब भाषाओं को ही आत्मसात नहीं कर रहे हैं, ये एक ऐसे व्यक्तित्व हैं, ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एक्सेप्ट करना चाह रहे हैं समाज में। ये मानते हैं कि जिस रिलीजन से बिलोंग, ब्राह्मण परिवार से इनका जो परिवार है ये उच्च कोटि का ब्राह्मण परिवार है। अब आप सोचिए, विरोध करने की कंडीशन में जब आप यहां होते हैं ना, जब आप ऐसी गद्दी पर बैठे हो जो सर्वोच्च हो परंतु अलोकहितकारी हो, जो लोकहित के पक्ष में ना हो, और आपको अपनी ही गद्दी के खिलाफ आवाज उठानी पड़े, इससे बड़ा कष्ट जो है नहीं हो सकता है। और इस कष्ट से कैसे उभरना चाहिए और इसका विरोध किस प्रकार से किया जा सकता है सही तरीके से, इसको सीखने के लिए इनकी जीवनी पढ़ना बहुत जरूरी है, इनको समझना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर यही समझा जा रहा है, यही बताने का प्रयास किया जा रहा है, समझाने का प्रयास किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने बताया कि बहुत सारे भाषाओं का इनको ज्ञान है, बहुत सारी भाषाओं की जानकारी रखना एक समय में इनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम भाषाओं की बात करते हैं तो आपको संस्कृत भी आती है, आपको बंगाली भी आती है, आपने अरबी भाषा भी सीखी है, आपने ईरानी भाषा भी सीखी है, आपने हिब्रू भाषा भी सीखी है, आपको अंग्रेजी भी आती है, और ऐसे करके बहुत सारी भाषाएं हैं जिसका ज्ञान, जिनका ज्ञान जो है वो इनको है। और इसी तरीके से अगर हम देखें तो एक साथ ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एक साथ कई सारे, मतलब शायद ही भारतीय समाज में कोई एक ऐसा व्यक्ति मिले, अनपैरेलल्ड माइंड की संज्ञा इनको दी जाती है, अतुलनीय है, अद्वितीय बौद्धिक संपदा के ये धनी हैं, और एक साथ विभिन्न पक्षों में इनका विश्वास रहता है, इंटरेस्ट रहता है कि हमें ये भी सुधारना है, ये भी सुधारना है, इसमें भी इंटरेस्ट होना चाहिए, ये भी ऐसे करके देखे क्या है, मतलब चाहे वो धर्म की बात हो, फिर चाहे वो समाज सुधार की बात हो, चाहे वो स्त्री दशा के सुधारने की बात हो, सती प्रथा की बात हो, आर्थिक स्थिति की बात हो, ग्रामीण समस्याओं की बात हो, किसानों की समस्याओं की बात हो, पाश्चात्य संस्कृति की बात हो, शिक्षा के डेवलपमेंट की बात हो, इन सब में एक साथ एक समान तरीके का इंटरेस्ट है इनका। कितनी मजे की बात है ये। अब किसी का इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट है, किसी का एजुकेशन रिलेटेड इंडस्ट्री में इंटरेस्ट है तो स्पोर्ट्स में नहीं है, किसी का गांव में ग्रामीण विकास में योगदान रहता है, उसमें उसका उसका कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है, किसी का समाज सुधार में इंटरेस्ट रहता है, किसी का राजनीति में इंटरेस्ट रहता है, एक साथ सब में है इंटरेस्ट। और हर चीज़ को उन्नति के मार्ग पर ले जाने के इनके पास में तर्क भी है, विश्वास भी है। मतलब आप सोचिए कितनी जील पावर है, भयंकर तरीके की है। तो बहुत आ, मतलब इनसे अच्छा, मतलब अगर आपने इनको एक दर्जा दिया हुआ है कि भारत के या आधुनिक भारत के पितामह आप इनको कह रहे हैं, आधुनिक भारत के अगर आप इनको पितामह कह रहे हैं तो पितामह अगर आप इनको कह रहे हैं तो मुझे नहीं लगता है कि किसी भी एंगल से ये गलत है। भारतीय पुनर्जागरण के पिता इनको कहा जाता है। भारतीय पुनर्जागरण, पुनर्जागरण शब्द के ऊपर मैं थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। पुनर्जागरण, भारतीय पुनर्जागरण के पिता। पुनर्जागरण क्या है? पुनर्जागरण चीज को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा जागरण। जागरण का मतलब होता है, जागरण मतलब आंख से नहीं, बुद्धि से, मन से, इंटेलेक्चुअली अगर आप यहां से अगर आप जाग रहे हैं तो ये जागरण है। आंखें खुली हैं और बुद्धि बंद है। और बुद्धि बंद होने का मतलब क्या है? आप समाज में चीजों को देख रहे हैं लेकिन ऐसा तो होता है, ऐसा तो चलता ही रहेगा, हम क्या कर लेंगे अकेले, ऐसे विचार, ये है आपके सुसुप्तावस्था की सुसुप्तावस्था की अवस्था। और इसी सुसुप्तावस्था से जागने की अवस्था को जागरण बोलते हैं। ये जागरण के आगे पुनर्शब्द लगा हुआ है। पुनर्शब्द लगने का मतलब ऐसा नहीं कि पहली बार ये जागरण हो रहा है, ये जागरण पहले भी हो चुका है, पर यहां पर एक टर्म लगा हुआ है, आधुनिक भारत। आधुनिक आधुनिक भारत, मॉडर्न इंडिया में जो पुनर्जागरण है वो शुरुआत यहां से हो रही है। इसके बाद बहुत सारे लोग आपको सुनने को मिलेंगे, ईश्वरचंद्र विद्यासागर हो, raja ram mohan roy, raja ram mohan roy तो पहले ही, ईश्वरचंद्र विद्यासागर हो, विवेकानंद जी हो, केशवचंद्र सेन हो, देवेंद्रनाथ ठाकुर हो, रविनाथ टैगोर हो, बहुत सारे रिफॉर्मर्स और इन्हीं सब फील्ड्स के, लेकिन पहले यहीं से। ठीक है, अब पुनर्जागरण क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये जागरण पहले भी हो चुका है। ये जो धर्म है ना, ये धर्म पहले भी श्रेष्ठ रहा है और भारत के सभी धर्म पहले भी श्रेष्ठ रह चुके हैं। आज पहली बार नहीं होने जा रहे थे, इस समय पहली बार नहीं होने जा रहे थे, पहले भी हो चुके थे, अभी फिर से होने वाले थे। तो सिंपली यहां पर यही है कि जो हम श्रेष्ठता को पा चुके थे, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे सामाजिक हो, आ, किसी प्रकार की हो, शैक्षिक हो, राजनीतिक हो, इस सब में जो अव्वल भारत हुआ करता था सोच के आधार पर, वो सुसुप्त हो चुका था। ये अपने धर्म से मिस हो चुके थे, ये अपने समाज में जो अच्छाई है उससे भटक चुके थे, ये अपनी शिक्षा से भटक चुके थे, ये अपनी पहचान खो चुके थे। और इस सब चीजों को फिर से लाने का जिस जिस व्यक्ति ने काम किया है वो व्यक्ति ये है। इस वजह से इनको पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है। मालूम है एक समय ऐसा था जिस समय raja ram mohan roy है, उस समय एक समय ऐसा है जिस समय ये लग रहा है लोगों को, जिस समय ये लग, लग रहा है लग रहा है लोगों को कि हमारा धर्म तो बड़ा हीन है। और ऐसा अंग्रेजों ने किया, ऐसा अंग्रेजों ने किया कि हमारे मन में ये जाए कि हम एक ऐसे समाज से बिलोंग करते हैं। वो कहते हैं ना, हम ब्रिटिशर्स क्या कह रहे हैं, ये तो गाय और गोबर और सांप सपेरों का देश है, छी है ये। और इसको इतनी बार कहा जा रहा है कि इसे यहां पर प्रेशराइज करके भर दिया गया यहाँ, और लोगों ने विश्वास भी कर लिया, हाँ यार हम तो बहुत गंदे हैं, हमें आते ही क्या है। तो वो अब आप सोचिए, वो समय पहले भी था, लेकिन तब उसी के साथ साथ उसी सपेरे के देश, उसी गाय गोबर वाले देश में, उसी काली चमड़ी वाले देश में अद्वितीय ग्रंथ, उसके निर्माता, फिलोसोफर्स, दर्शनकर्ता जो हैं, वो सब जन्म लेकर के इस भारत को उच्च स्थिति तक पहुंचा चुके हैं, जिसको मिटाने का प्रयास इन पाश्चात्य सभ्यता के लोगों के द्वारा किया जा रहा था। और अब इन लोगों ने विश्वास भी कर लिया था। उस समय भी ये गाय गोबर था, उस समय सपेरे थे, पर उस समय शिक्षा भी अपर लेवल की थी, समझ भी अपर लेवल थी, स्त्री दशा अच्छी थी। ऋग्वैदिक काल में जाइए, सब कुछ अच्छा मिलेगा आपको।
और पूर्व ऋग्वैदिक काल में जाइए, बेहतरीन से बेहतरीन मिलेगा, चाहे वो अर्थशास्त्र का क्षेत्र हो, राजनीति का क्षेत्र हो, समाज का क्षेत्र हो, राजा की दशा का क्षेत्र हो, दैवी स्थितियों का दोष हो, क्षेत्र हो, प्रकृति का क्षेत्र हो, हर एक में उच्च बौद्धिक संपदा से युक्त लोग आपको देखने को मिलते हैं समाज के। तो वो जागरण की अवस्था में थे, फिर सो गए और अब उसको पुनर्जागरण करने का काम इन्होंने किया है। स्त्रियां महसूस कर रही हैं इस समय तक, लोग कह रहे हैं सती तो व्यक्ति वो खुद ही हो रही है, यानी स्त्री के अंदर आप सोचिए भय कहां तक भर दिया गया है कि उसे खुद लगने लगा है कि मुझे सती हो जाना चाहिए। एंड इतना ही नहीं, एक स्त्री दूसरे स्त्री को इस चीज को करने के लिए प्रेरित भी कर रही है और दूसरी स्त्री उसे स्वेच्छा से एक्सेप्ट भी कर रही है। आप एक माचिस की तीली जला के अपने हाथ में छुआना कभी महसूस होगा आपको, लेकिन यहां ऐसा नहीं हो रहा है भाई, गजब है। ठीक है, तो इन सब चीजों में सुधार लाने का काम इन्होंने किया हुआ है। ये है हमारे आ, आ, raja ram mohan roy जी। मैं इनमें मैं मैं धार्मिक सुधार की कुछ बातें यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ। जैसे कि आ, जब उन्होंने एक पुस्तक लिखी, gift to monotheist monotheist, gift to gift to monotheist, ये जब उन्होंने किताब लिखी, मोनोथेसिस्ट का मतलब एकेश्वरवादी, एकेश्वरवादियों के लिए उपहार, एकेश्वरवादियों के लिए उपहार, के लिए उपहार, ये किताब है, 1909 में उन्होंने लिखी। और मैं आपको बताऊं कि ये भारतीय समाज में जो भारतीय धर्म है, अब क्योंकि ब्राह्मण परिवार से बिलोंग कर रहे हैं तो मैं इनका हिंदू धर्म लेकर के चल रहा हूं, ये हिंदू धर्म के हैं, लेकिन हिंदू धर्म में जो इम्प्योरिटीज थी उसको उन्होंने अनएक्सेप्ट कर दिया, सिरे से अनएक्सेप्ट कर दिया। जबकि इनके घर में इनकी माता ने खुद इन्हें धर्म विरोधी कह करके घर से निकाल दिया, आप समझिए। ठीक है, तो यहां पर आ, आ, जो ये बोल रहे हैं कि हिंदू धर्म में इन्होंने वेदों का अध्ययन किया, उपनिषदों का अध्ययन किया, और वेदों और उपनिषदों में जो बात उनको समझ में आई वो ये थी कि ये जो वेद हैं, ये जो उपनिषद हैं, ये एकेश्वरवादी हैं, एकेश्वरवादी हैं। और अब का जो हिंदू समाज था, जो जिसमें ये जी रहे थे, वो एकेश्वरवादी नहीं था, वो बहुईश्वरवादी हो गया था। और इसी वजह से तमाम प्रकार की धार्मिक कुरीतियां यहां पर आनी शुरू कर दी थी। इन्होंने पुरोहितों का जो पुरोहित पुरोहित जो वर्ग है उसको बेफिजूल बताया है।
इन्होंने जो पंडित वर्ग है उसे बेफजूल बताया है, कोई मतलब ही नहीं है। और इन्होंने ये कहा है कि प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए, प्रत्येक व्यक्ति को, प्रत्येक धर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्ति को, जो व्यक्ति अपने धर्म में विश्वास रख रहा है उसे ये मौलिक अधिकार प्रदान होता होना चाहिए कि उसे अपने धर्म के प्रति शास्त्रार्थ करने का अधिकार हो। अर्थात वो अपने धर्म के प्रति क्वेश्चनेबल हो, क्वेश्चन कर सके, धर्म उसके प्रति क्वेश्चनेबल हो, कोई दिक्कत नहीं। आपने वो मूवी देखी है पीके? उसमें एक डायलॉग था, मैं समर्थन नहीं कर रहा हूं मूवी का, मैं एक केवल तथ्य है जो उठा रहा हूं। आपने देखा कि धर्म के प्रति जैसे ही बात होती है तो एक झापड़ पड़ जाता है और एक एक आंसर आता है, धर्म के मामले में कोई प्रश्न नहीं। इनका कहना है कि धर्म को भी आप तार्किक रूप से एक्सेप्ट कर सकते हैं और जहां आपका तर्क ये कहे कि धर्म में ये गलती है, आप उसे अनएक्सेप्ट करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र होने चाहिए अगर आपका धर्म श्रेष्ठ है तो। इस सिद्धांत को जब इन्होंने लेकर के आना शुरू किया तो इनके अपने धर्म के लोग ही इन्हें अनएक्सेप्ट करने लगे, इनके अपने ही परिवार के लोग ही इन्हें अनएक्सेप्ट करने लगे, इनका समाज ही इन्हें बहिष्कृत करने लगा। उच्च वर्ग के थे ना, समस्या ये है। तो उनका मानना था, और उनका यह भी मानना था कि धर्म में जो पाश्चात्य चीजें हैं, पाश्चात्य है, पाश्चात्य ज्ञान जो है उसका मिश्रण होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? क्योंकि तत्कालीन समाज जो था, तत्कालीन वेस्टर्न इंडिया, मैं उस समय के वेस्टर्न इंडिया की बात कर रहा हूं, उस समय के अमेरिकन समाज, उस समय के ब्रिटिश समाज की बात कर रहा हूं, जो तर्क के मामले में संभवतः आगे आ चुके थे, क्योंकि वहां सुधार होने शुरू हो चुके थे। वहां सुधार होने शुरू हो चुके थे तो उनके तर्क जो है वो श्रेष्ठ होने लगे। तो उन्होंने कहा कि उस तरीके के तर्क हमें अपने धर्म में भी लाना चाहिए। अब ये एक और वजह थी जिसकी वजह से इनके धर्म के जो लोग थे वो इन्हें एक्सेप्ट करने लगे। अछू अछूत कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि इस तरीके का व्यक्ति अपने ही धर्म को गंदा कर रहा है। और इतना ही नहीं, अब ऐसा करने पे जो ईसाई क्रिश्चियनिटी कम्युनिटी के जो लोग थे उस समय, ईसाई धर्म के जो लोग थे, विदेशी जो ईसाई धर्म के लोग थे, उनको ऐसा लगा कि शायद अब बड़ा आसान होगा इन्हें क्रिश्चियनिटी एक्सेप्ट करवाना, लेकिन ऐसा नहीं था। वो ये स्पष्ट कर दिए, उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पर धर्म का विरोध नहीं कर रहा हूं, मैं यहाँ ये नहीं कह रहा हूं कि मुझे अपने धर्म से रुष्टता है या फिर हीन धर्म का व्यक्ति हूं मैं, या फिर मैं दूसरा धर्म एक्सेप्ट करना चाहता हूं, ऐसा कुछ नहीं। मैं ये एक्सेप्ट करना चाहता हूं किसी भी व्यक्ति को किसी भी प्रकार का जो तार्किक ज्ञान है वो अपने धर्म के अंदर समाहित करने का उसे छूट होना चाहिए। और इतना ही नहीं, उन्होंने ईसाई धर्म में भी इस तरीके के रिफॉर्म्स करने की बात सोची। उन्होंने देखा कि ये कुरीतियां सिर्फ हिंदू धर्म में नहीं है, चाहे वो इस्लाम हो, चाहे वो ईसाई हो, दूसरे धर्मों में भी है।
उन्होंने कहा जिस जगह आप जीसस क्राइस्ट के जो जो उनके धर्म के चल मार्ग पर चलने के जो रास्ते जो उन्होंने बताए हैं, जहां आप उसकी व्याख्या करना शुरू करते हैं वहीं आप उनकी चमत्कारी शक्तियों का भी प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, वहीं आप उनके चमत्कारों का भी वर्णन करना शुरू कर देते हैं। उन्होंने कहा कि इस तरीके से धर्म से चमत्कार को अलग रखना चाहिए। और जब उन्होंने इस तरीके की पैरवी करना शुरू करी तो ईसाई धर्म के लोग भी इनके अगेंस्ट हो गए, ईसाई धर्म के लोग भी इनके अगेंस्ट हो गए। और इस सब चीजों का वर्णन उन्होंने किया है प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस नाम की किताब में। इन्होंने किताब लिखी precepts of Jesus, of Jesus. इस किताब में उन्होंने इस चीज को समझाने का प्रयास किया, बताने का प्रयास किया कि भाई ऐसा नहीं है। तो ईसाई धर्म के लोग भी इनके विरोधी हो गए। बड़े मजे की बात है। तो जब आप रिफॉर्म करने चलते हैं ना, तो आपको लगता है, देखिए वैसे तो ये उदारवादियों में आपको प्रथम देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि ये सब करने वाले वो पहले व्यक्ति थे, ऐसा किसी ने नहीं किया था अभी तक। लेकिन जब आप ये सब करने लगते हो तो आपके दुश्मन बढ़ जाते हैं डेफिनेटली। अब यहाँ पे छोटी सी बात हम जरूर करना चाहेंगे, सती प्रथा, इनका जो जीवन है वो सती प्रथा और जो दूसरे शैक्षिक और धार्मिक सुधार हैं वो किस प्रकार से करते हुए दिखाई दे रहे हैं, अगर इसके ऊपर हम एक छोटी सी चर्चा करना चाहें तो जरूर आपके समक्ष रखेंगे। तो ये तीन मुद्दे हैं जिसके ऊपर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। तो जब ये सब हम लोग देख रहे हैं, सती प्रथा का उन्मूलन है, मतलब आप सोचिए ये हिंदू धर्म में व्याप्त शायद स्त्री के जीवन में सबसे दुर्भाग्यपूर्ण प्रथा थी, जिसका खुद तमाम एक बहुत बड़ा स्त्री समाज जो था वो इसका पालन कर रहा था। तो ये इस प्रथा के उन्मूलन को आप कुछ हद तक सोशल रिफॉर्म के साथ साथ, यानी सामाजिक सुधार के साथ साथ धार्मिक सुधार के रूप में भी देख सकते हैं। इसको रिलीजियस रिफॉर्म्स के तौर पर भी देखा जो है वो जा सकता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर एक छोटे सा पॉइंट आपको बता देता हूँ। 1814 के तकरीबन तकरीबन 1814 के आसपास उन्होंने एकेश्वरवादियों का एक ग्रुप बनाना शुरू किया। एकेश्वरवादियों का, मोनोथेसिस्ट जो थे, समूह जो है वो बनाना शुरू किया। और ये जो समूह इन्होंने बनाना शुरू किया है, इसमें आ, इसमें जो है लोग आकर के चर्चा करेंगे। बेसिकली लोग युवा रहेंगे, अब वो कोई ज़रूरी नहीं कि युवा हो। इसमें धर्म पर चर्चा होगी, इसमें जाति पर चर्चा होगी, इसमें जो भी सामाजिक कुरीतियां हैं, कुरीतियां जो हैं उस पर चर्चा के, के लिए लोग आमंत्रित रहेंगे, ठीक है। अन्य जो भी सामाजिक जो कार्य है, चाहे वो जातिवाद हो, चाहे वो बाल विवाह हो, बाल विवाह हो, चाहे वो बहुविवाह हो, बहुविवाह, ठीक है, ऐसे तमाम सारे जो पैटर्न हैं इसके ऊपर चर्चा करने के लिए लोग यहाँ पर आएंगे। तो धीरे धीरे कर करके यहाँ पर एक सभा जो है बननी शुरू करी, शुरू हो गई, जिसे बोला गया आत्मीय सभा।
आत्मीय सभा। अब देखिए आत्मीय सभा का नाम देखिए, इसका नाम क्यों रखा गया आत्मीय सभा? आत्मीय सा, आत्मीयता समझते हैं, आत्मीय का मतलब होता है फ्रेंडली होना, आत्मीय होना किसी के साथ, आत्मा का मिलन होना। अपने फ्रेंड के साथ कैसे खुल के बात करते हैं, सबसे ज्यादा ओपनली हम किससे बात कर सकते हैं? सबसे ज्यादा ओपनली हम बात कर सकते हैं अपने फ्रेंड से। कुछ भी दोस्त होता ही ऐसा है कि वो बुरा नहीं मान सकता, जो बुरा माने वो दोस्त ही नहीं है। तो ये आत्मीय सभा है, आत्मीयता से लोग यहां पर मिल रहे हैं। इसीलिए इस ग्रुप को इंग्लिश में, इसीलिए इस ग्रुप को आप इंग्लिश में जो है सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स बोलते हैं। तो सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स बोल रहे हैं, तो आप इसे सोसाइटी ऑफ फ्रेंड्स कह लीजिए या फिर आत्मीय सभा कह लीजिए। ये जो आत्मीय सभा है ये बननी शुरू हो जाती है। आगे चल करके ये डेवलप हो जाएगी, ब्रह्म समाज में कन्वर्ट हो जाएगी, ब्रह्म सभा बनेगी, फिर ब्रह्म सभा से वो ब्रह्म समाज बन जाएगी। उसके ऊपर बाद में हम चर्चा कर लेंगे। लेकिन इसमें लोग कर क्या रहे हैं, इसमें ऐसे लोगों का यहाँ पर जमावड़ा होना शुरू कर देता है जो लोग इन पर बातचीत करना शुरू करते हैं, जो इसके रिफॉर्म, इन सब फील्ड्स में रिफॉर्म करना चाहते हो, रिलीजियस। और एक ही रिलीजन की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, जब हम धर्म की बात कर रहे हैं तो सिर्फ हिंदू की बात नहीं हो रही है, इस्लाम धर्म की बात हो रही है। ना सिर्फ हिंदू धर्म की स्त्रियां शोषित हो रही थी बल्कि इस्लाम धर्म की स्त्रियां भी शोषित हो रही थी, पति के साथ रिलेशंस को लेकर के, तलाक जिसको कह सकते हैं, या कि यूं हम कहें कि जो आर्थिक समानताएं मिलनी चाहिए स्त्रियों को, वो भी दोनों धर्मों में नहीं मिल रही थी। दिखावटीपन जो है वो ईसाई धर्म में बहुत बढ़ गया था। तो तमाम प्रकार की जो कुरीतियां हैं सब पर चर्चा यहां पर हो रही है। जाति प्रथा, जाति प्रथा तो भाई गजब ही चीज है। जाति प्रथा विभाजन का सबसे बड़ा कारण है। अब विभाजन के तौर पर अगर हम देखें जाति प्रथा को, अगर हम इन्होंने समझने का प्रयास किया तो कहते हैं एक तो जाति जो है वो व्यक्ति को, व्यक्ति जो है दो व्यक्तियों के बीच में असमानता क्रिएट करती है, असमानता, एक तो ये चीज है, डिस्क्रिमिनेशन क्रिएट कर रही है जाति प्रथा। और दूसरा इन्हें विभाजित भी कर रही है, इन्हें क्या कर रही है, विभाजित भी कर रही है, एक दूसरे से अलग भी कर रही है, असमान है और एक दूसरे से अलग भी है। तुम्हारा समाज ही अलग है, छुआछूत, अनटचेबिलिटी क्रिएट कर रहा है ये जाति प्रथा जो है, ये इसका जो सबसे बिगड़ा हुआ रूप है वो छुआछूत है, ठीक है, अनटचेबिलिटी वो प्रमोट कर रहा है। और भी दूसरी कुरीतियां हैं, बाल विवाह जिनमें में से एक है, बहुविवाह, बाल विवाह, ठीक है, ये सब। और साथ ही साथ मतलब आप देख सकते हैं कि खुद ही बहुविवाह के शिकार थे। और इन्हें एक बार धक्का तो तब लग जाता है जब इनकी खुद की जो भाभी थी, इन्हें खबर मिली कि जिनके भाभी को सती करना पड़ा। जब इनके भाई की डेथ हो गई तो इनकी भाई की डेथ के बाद इनकी भाभी ने सती करी और इस चीज़ को तो उन्होंने इनके सीने में घाव कर दिया एकदम। तो कहते हैं ना कि जब दुख अपने ऊपर से होकर के गुजरता है तब आप सही तरीके से उसकी पहचान, हालांकि इससे पहले से भी उसके विरोधी हैं, लेकिन जब ये अपने घर में ही बीत गया तो प्रबल विरोधी हो गए। अब तो कुछ भी हो जाए हम सती प्रथा बंद करके ही मानेंगे। और इसकी परिणति ये हुई कि फिर वो चाहे raja ram mohan roy हों, raja ram mohan roy हों, चाहे फिर उसी में आप ईश्वर चंद्र जी का भी नाम आप लिख सकते हैं, और तमाम सारे जो दूसरे लोग थे, इन सब के प्रयासों से आप सब लोगों को मालूम है 1829 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने क्या किया, सती प्रथा का अंत कर दिया। और आपको मालूम है जिस समय सती प्रथा के लिए बिल पास होना था, उसी समय सती प्रथा के विरोध में बिल लाने के लिए तमाम संभ्रांत परिवारों ने ब्रिटिशर्स के ऊपर जो है क्या बनाया, तकलीफ दी, मतलब उनके ऊपर प्रेशर बना दिया। और जब उनके ऊपर उन्होंने प्रेशर क्रिएट किया, जब उनके ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा तेजी से ये दबाव बनाना शुरू किया, तो यही लोग हैं, यही हैं जो जो इसके सपोर्ट में बिल लेकर के आते हैं, विधेयक लेकर के आते हैं कि आप इसको, विधेयक लेकर के आते हैं कि आप इसको पास कराइए, और ये विधेयक पास होता है और सती प्रथा का क्या हो जाता है, उन्मूलन होता है। ये सती प्रथा के उन्मूलन का एक विशेष जो है आपको गुण देखने को मिलता है। और जब तक करा नहीं लिया सती प्रथा का उन्मूलन, तब तक वो माने नहीं। जब तक सती प्रथा का उन्मूलन पूरी तरीके से हो नहीं गया तब तक वो बिल्कुल माने ही नहीं। ये है सती प्रथा। अब इतना ही नहीं, यहां पर सती प्रथा की बात नहीं हो रही है, तमाम सारे दूसरे रिफॉर्म्स भी हैं। जैसे कि अगर हम एजुकेशनल रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो 1817 में उन्होंने हिंदू कॉलेज की स्थापना करवाई। 1817 में डेविड हेयर नाम के एक व्यक्ति थे, डेविड हेयर नाम के एक व्यक्ति थे जो कि एक घड़ीसाज थे, जो 1800 में भारत आए थे, युवा थे, समाज सुधारक थे। और ये जो डेविड हेयर हैं, इन इन्हीं के मार्फत अगर देखा जाए तो ये तमाम प्रकार के जो सुधार हैं, उस सुधार को वो कॉलेज के माध्यम से करना चाहते थे। हिंदू कॉलेज स्टैब्लिश किया, हिंदू कॉलेज, हिंदू कॉलेज, जिसे वर्तमान समय में प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी कहा जाता है, प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसे प्रेसिडेंसी यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है वर्तमान समय में। तो इसका इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट किया। रीजन, ये पाश्चात्य सभ्यता को बढ़ावा देना चाहते थे। ये चाहते थे कि तमाम सारे जो फिलोसफर्स हैं वर्ल्ड के, उनकी फिलोसफी को इंडियन फिलोसफी के साथ पढ़ाया जाए। और ऐसा नहीं है कि आप ब्रिटिश जो अंग्रेजी शिक्षा है उसको यदि अगर आप शामिल करते हैं तो उससे आपकी जो भारतीय शिक्षा है वो बहुत बेकार हो जाएगी, ठीक है, वो ऐसा नहीं करना चाह रहे। क्लियर है बात यहाँ पर? तो इस न सिर्फ इतना ही है, इसके अलावा दूसरे कॉलेजेस भी उन्होंने स्टैब्लिश करवाए हुए हैं। जैसे कि 1822 में उन्होंने एक कॉलेज स्टैब्लिश करवाया, एक डफ नाम के व्यक्ति थे, उनके लिए उन, उनके उनके लिए भी उन्होंने वित्तीय सहायता उसको प्रदान करी। तो पाश्चात्य सभ्यता को क्यों लेकर के आना चाहते हैं? पाश्चात्य जो पढ़ाई है उसको इन्वॉल्व क्यों करना चाह रहे हैं? वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम को यहां पर लेकर के क्यों आना चाह रहे हैं? क्योंकि वो इस समय तार्किक हो चुकी थी। ये उसी प्रकार से तार्किक हो चुकी थी जो कभी प्राचीन सभ्यता में भारत की शिक्षा जैसे तार्किक हुआ करती थी। वैसे ही पाश्चात्य शिक्षा भी आधुनिक भारत के निर्माण के समय में पश्चिमी जो सभ्यता थी वो तार्किक हो चुकी थी। अब उस तर्क को भारत में लाने की जरूरत थी जो कि भारत खो चुका था उस समय तक। वो ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि आप वेस्टर्न जो संस्कृति है उसे एक्सेप्ट करिए। वो अपनी संस्कृति को, अपनी सभ्यता को, अपने समाज को बहुत श्रेष्ठ मानते हैं, लेकिन बावजूद उसके उसमें और सुधार लाने के लिए दूसरी अच्छी संस्कृति को अनएक्सेप्ट एक्सेप्ट करने से मना नहीं करते, बल्कि उसका स्वागत करते हैं। तो ये इनकी संस्कृति में है। शैक्षणिक सुधार के लिए बहुत जरूरी था, जो कि धार्मिक सुधार के लिए भी काफी आवश्यक था। तो ये जो शैक्षणिक और सामाजिक सुधार है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है जिनके द्वारा किए गए। अब हम जब आगे बढ़ेंगे तो हमने आपको बताया कि स्वाभाविक सी बात है कि कुछ लोग इनका विरोध करेंगे और इनके विरोध करने वाले में अपने लोग ही हैं, कोई और नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया सती प्रथा के समय में, जिस समय सती प्रथा के लिए बिल लाया जा रहा था उस समय भारतीय समाज के लोग थे इस बिल के विरोध में बिल लाने का प्रयास कर रहे थे, जिसमें लॉर्ड विलियम बेंटिंक को किसी भारतीय के सपोर्ट की जरूरत थी, तब उस समय इन्होंने सपोर्ट किया और वो बिल अंततः पास हुआ और भारत के इस समाज से सती प्रथा का मूल रूप से उन्मूलन हुआ। आज के समय में, उस समय तो उस समय यह था कि सती प्रथा लोग स्वेच्छा से करते थे, स्वेच्छा से करते थे। अब इस पर एक टिप्पणी मैं आप करना चाहूंगा। एक आ, मतलब वो है ना कि तमाम, क्योंकि मैंने कहा ना कि हमारे समाज में बोलने की आज़ादी बहुत है, बोलने की आज़ादी और होनी भी चाहिए। जब आप एक स्वतंत्र लोकतंत्र में हैं, स्वतंत्र लोकतंत्र में जब आप जीते हैं तो स्वतंत्र लोकतंत्र का एक बहुत ही मजबूत पिलर है बोलना। अगर आपसे आ, अगर आपसे निर्बाध रूप से आपके बोलने की जो स्वतंत्रता है वो छीन ली जाए तो फिर आप एक पशु के समान हो जाएंगे। जैसे हम जानवरों को बोलने नहीं देते ना अनर्गल, जैसे कर, किसी के घर में अगर कोई डॉगी पला हो तो वो वो भौंकता है। आप चाहते हैं कि वो तभी भौंके जब जरूरी हो। अगर जितना आप दिन भर बोलते हैं, सुबह उठने से गुड मॉर्निंग से लेकर के शाम को सोने तक गुड नाइट तक आप कितना बोलते हैं, यदि अगर इतना ही आ, इतना क्या इतना आधे का आधा भी आपके घर में पला हुआ पशु बोलना शुरू करते हैं, आपसे घर से भगा देंगे।
यानी हम कहीं ना कहीं उनके बोलने की स्वतंत्रता को बाधित करते हैं, और ऐसा अगर मानवों में हो तो स्वतंत्र लोकतंत्र की कल्पना तो कर ही नहीं जा सकती। परंतु कभी-कभी ये बोलने का अधिकार बहुत ज़्यादा हो जाता है, और इसका ताज़ा उदाहरण है, मतलब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि ना सिर्फ जिस समय raja ram mohan roy थे उस समय ही, बल्कि अभी आपको मालूम है 2019 में एक बहुत ही मामला जो है, आ, पायल रोहतगी नाम की एक एक्ट्रेस हैं, पायल रोहतगी, उन्होंने बड़े ही निर्लज्ज शब्दों का प्रयोग इनके खिलाफ किया। कोर्ट में कुछ वकील जो थे उनकी तरफ से इनको डांट भी पड़ी बहुत। खैर, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने एक ट्विटर पर ट्वीट करके कहा कि raja ram mohan roy जो थे वो ब्रिटिशर्स के चमचे थे और ब्रिटिशर्स ने इनका लाभ उठा करके सती प्रथा को बंद कराया, जबकि उस समय सती प्रथा के बंद करने जैसी कोई घटना की आवश्यकता नहीं थी, क्योंकि वह स्वप्रेरित थी, स्वेच्छा स्वेच्छाचारी थी या स्वेच्छा से की जाने वाली प्रथा थी। बताइए, ऐसे स्टेटमेंट्स लोग दे देते हैं आज के समय में। क्या इस चीज को देख के लगता नहीं कि इस स्वतंत्रता को बाधित किया जाना चाहिए? तो डेफिनेटली बाधित है। और ये जो बोलने की अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है ना, ये आर्टिकल 19 में आपको मिली है, article 19 one clause A sub clause A. और मजे की बात तो ये है कि इसी आर्टिकल पर अभी अमेंडमेंट जो किया गया था, फर्स्ट अमेंडमेंट जो हुआ था, उस फर्स्ट अमेंडमेंट को चैलेंज भी किया गया है। इसी से रिलेटेड आर्टिकल 19 क्लॉज 2 है, आर्टिकल 19 क्लॉज 2 को चैलेंज किया गया है। इस पर भी हमने Mudde ki Baat करी हुई है, आप जाकर के वहां पर देख सकते हैं। बहरहाल हम वापस आते हैं अपने टॉपिक में, और इस टॉपिक में मैं आपको बताना चाहता हूं, देखिए यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिखा, उन्होंने कहा मैं धर्म का नहीं उसमें व्याप्त कुरीतियों का विरोधी हूं। ये raja ram mohan roy जी का कथन है, उनकी फिलॉसफी है, ये उनके दूरगामी सोच है। आप सोचिए, तो लोगों ने ये कह के विरोध किया कि ये जो है धर्मांध जो लोग थे उस समय के, उन लोगों ने ये कह के विरोध किया कि इसने धर्म को भ्रष्ट किया है, ये धर्म भ्रष्ट करने वालों में से। अब क्योंकि प्रारंभ में कुछ लोग कहते हैं कि ये ब्रिटिशर्स के चमचे थे, क्यों कहते हैं, उसका रीजन क्या है? प्रारंभ में क्योंकि पिता जो है उनके ब्रिटिशर्स के साथ अच्छे रिलेशन थे, उच्च परिवार के थे, संभ्रांत परिवार के थे, तो जब ये बड़े हुए चौदह वर्ष के लगभग के आसपास जब हुए, तो इनको नौकरी पे मुंशी बना दिया गया, नौकरी दी गई। और ब्रिटिशर्स जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, ईस्ट इंडिया कंपनी, उसमें मुंशी का पद दिया गया, मुंशी का। लेकिन अब आपको मैं यहां पर यह बता दूं कि अगर बहुत समय तक इन्होंने काम किया, लगभग चौदह पंद्रह साल तक यहां पर काम किया, तो उसके बाद उन्होंने छोड़ दिया इसको। और इस काम के दौरान भी अपनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसको डिस्ट्रॉय नहीं होने दिया। उसका एक बहुत ही जीवंत उदाहरण है। और इस उदाहरण के बाद उन्होंने ये ठान भी लिया, इस घटना के बाद उन्होंने ठान भी लिया कि अगर ये मेरे साथ हो रहा है तो सोचिए आम जनता के साथ कैसा व्यवहार हो रहा होगा। एंड दैट इज वाई कि वहां से उनका फिर एक नया जीवन जो है वो चल पड़ा सामाजिक सुधार की ओर। और वो घटना ये थी कि एक बार एक एक बार एक कलेक्टर साहब थे, मुझे याद नहीं आ रहा है, शायद हो सकता है बनारस के ही कलेक्टर रहे होंगे, पर कहाँ के थे मालूम नहीं है। कलेक्टर साहब थे, अगर आपको याद आ रहा है तो बताइएगा, आप में से बहुत सारे लोगों को स्टोरी याद होगी और जिनको याद नहीं है उनके लिए मैं बता रहा हूँ। तो कलेक्टर साहब थे, उन्होंने इनके साथ बदतमीजी करी और जब उन्होंने इनके साथ बदतमीजी करी तो ये इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ, दुर्व्यवहार किया और ये दुर्व्यवहार इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ और इस दुर्व्यवहार की शिकायत उन्होंने जो तत्कालीन वायसराय थे उनसे करी। और जब तक उस वायसराय से इनको कलेक्टर साहब को डांट नहीं खिलवा दी गई तब तक ये चैन से नहीं बैठे, तभी जाके ये शांत हुए। अब मसला ये था कि उस समय एक ऐसा समाज है जिस समय यदि अगर आप किसी पालकी से या फिर घोड़े से या फिर रथ से या किसी भी गाड़ी से अगर आप जा रहे हैं रास्ते में और सामने से किसी ब्रिटिशर की कोई कोई अंग्रेज अगर सामने से आ रहा है तो आपको उसके सम्मान में उतरना पड़ेगा, उसे सर झुका करके सम्मान देना पड़ेगा। और सबसे पहले तो आपको उससे उतरना है, वरना ये माना जाएगा कि अरे भाई आप तो मतलब इतने ऊंचे हो गए, अंग्रेजों से ऊंचे हो गए। ऐसा समाज है वो। आप यूं ही ना समझिए कि सोशल रिफॉर्मर बनना एकदम ये आ, ये क्या नाम है, फूलों की सेज है, ऐसा फूलों की सेज नहीं है। तो इन्होंने कहा कि मैं कर देता उनका सम्मान ऐसा उतर करके, लेकिन क्योंकि पालकी पे पर्दा था और मैं किसी कार्य में लीन था पालकी के अंदर, तो मैंने देखा नहीं कि कोई अंग्रेज जा रहा है, तो मैंने नहीं रोका और मैं आगे चला गया। उसने, अंग्रेज ने रोकवाया और रुकवाने के बाद कलेक्टर साहब ने रुकवाया और उसके बाद इनको जो है भला बुला कहा तुमने ऐसा किया, तो इन्हें इनके ईगो को हर्ट हो गया। और ईगो क्या है ये, ये तो सेल्फ रिस्पेक्ट है, इनके सेल्फ रिस्पेक्ट को हर्ट हो गया। और उन्होंने कहा कि <laughs> उन्होंने कहा तुम्हारी तो ऐसी की तैसी। और फिर ये उठ करके वहां से आ, फिर उसी के सामने, उसी कलेक्टर के सामने वो उसी बग्घी में बैठ करके फिर से रवाना हो गए। अब इसको बहुत ही बुरा लगा, एक पहले भी अपमान किया, एक बार फिर से अपमान कर दिया। और इतना ही नहीं, इसके बाद ही जाकर के शिकायत भी करी कि पूरी कहानी उन्होंने बैठ करके पूरा समय लिया कि आप हमें सुने और हमारे साथ कैसा दुर्व्यवहार किया गया है वो सुने। और फिर मैंने क्या किया ये भी आप सुनिए, ऐसा नहीं कि मैं छुपा रहा हूं, मैंने ये किया और मुझे उनसे, मुझे चाहिए कि इस तरीके के लोग बर्ताव ना करें। अंततः जब वायसराय ने इनकी बात को मान लिया, उसके ऊपर कमेटी बिठाई गई, उसके ऊपर डांट के एक पत्र, शिकायत पत्र भेजा गया, तब जाकर के इनको शांति मिली। और फिर वहीं से उन्होंने सोचा कि यार पता ही हमारे प्रति अगर इस तरीके का हो रहा है तो बाकी के समाज में क्या हो रहा होगा, तब जाकर के समाज सुधार में आकर के उतरते हैं।
तब जाकर के सामाजिक सुधार लेकर के वो आना शुरू करते हैं। शिक्षा का क्षेत्र है तो अपार है, बहुत सारा उन्होंने पढ़ा हुआ है, बहुत सारी किताबें लिखी हुई हैं और बहुत सारी भाषाओं में लिखी हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वेदों में रिफॉर्म, ये धार्मिक सुधार लाने के लिए वेदों को रिफॉर्म करने के लिए उन्होंने एक बहुत ही अच्छे अपने ज्ञान का प्रयोग किया। उसमें पहले उन्होंने संस्कृत में जो भी वैदिक ग्रंथ थे, उपनिषद थे, उनका अध्ययन किया। उसके बाद बंगाली भाषा में ट्रांसलेशन भी किया और उन्हें ट्रांसलेट करके के उन्हें समझाने का प्रयास किया कि समझो ये है क्या, पढ़ते नहीं हो और जानते हो कि ऐसे ही सब कुछ है। तो इस तरीके का सुधार लेकर के आने वाले, तो स्वाभाविक सी बात है ऐसा जब आप काम कर रहे हैं तो आपके विरोधी होंगे, और कभी भी आप अपने विरोधियों को देख करके सही दिशा में कदम न सिर्फ बढ़ाना रोकिए बल्कि निरंतर बढ़ाते रहिए। और आपको यकीन मैं दिला दूं कि आपके कदम निरंतर जिस तरह जितनी भी बार बढ़ते रहेंगे उतनी ही बार और उतनी ही मात्रा में और उतनी ही ज्यादा आपके विरोधी भी तैयार होते रहेंगे। और आपके ज्यादा विरोधी तैयार हो रहे हैं तो मतलब आप सही दिशा में कुछ तो जा रहे हैं। अगर आप समाज सुधार, मतलब समाज सुधार की बात नहीं कर रहा हूं मैं, किसी भी प्रैक्टिकली किसी भी फील्ड की अगर आप बात करेंगे तो इस तरीके की चीज़ें आपको बर्दाश्त करनी ही होती हैं। इस तरीके के लोग भी मिलते हैं जो आज स्वतंत्र लोकतंत्र में भी इस तरीके की बात करते हैं, ठीक है। तो विरोध भी इनका खूब हुआ है, बशर्ते कोई बात नहीं, इनका सम्मान भी खूब हुआ है। सम्मान की जब हम बात करेंगे तो जो बंगाल के संस्कृति मंत्री थे, जब 250वां इनका जन्मदिन था, 250वां जो जन्मदिन रहा है इनका, उस 250वें जन्मदिन के अवसर पर जो बंगाल के जो संस्कृति मंत्री थे, संस्कृति मंत्री रेड्डी जी हैं, कोई जी के रेड्डी जी हैं, जी के रेड्डी जी, इन्होंने आ, raja ram mohan roy लाइब्रेरी को इनॉग्रेट भी किया और साथ ही साथ उस परिसर में एक जो है बड़ी सी मूर्ति का भी अनावरण किया था। और तमाम सारे प्रकार के कला एवं संस्कृति कार्यक्रम जो है वो करे, करे गए थे। न सिर्फ इतना बल्कि भारत सरकार की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से इनका जो जन्म वर्ष है, ये 250वां जो वर्ष है, इस 250वें वर्ष को आज़ादी के अमृत महोत्सव के साथ जोड़ करके देखे जाने की बात कही गई। आज़ादी के अमृत महोत्सव, आपको मालूम है कि आज़ादी का अमृत महोत्सव 2021 में शुरू किया गया था और ये 2023 तक चलेगा, ठीक है। तो आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत इसको देखे जाने की बात करी गई थी। और इसमें तमाम प्रकार के अगर हम देखा जाए तो इनका जो पैतृक घर था Radhanagar में, Radhanagar में जो जो इनका पैतृक घर है, उस Radhanagar में पैतृक घर में ये जो इनका पैतृक जो घर है इसको, इसकी मरम्मत कराने की बात है। साथ ही साथ इसको एक विरासत, एक धरोहर के रूप में करे जाने की बात करी जा रही है, इसको एक विरासत घोषित किए जाने की बात करी जा रही है। अभी हुआ नहीं है, लेकिन इसे विरासत घोषित किए जाने की बात करी जा रही है और जल्द ही इसको विरासत भी घोषित किया जाएगा। और आप सब लोगों को मालूम है कि 5 और 6 नवंबर 2022, अभी हाल ही की बात करते हैं, 5 और 6 नवंबर 2022 को जो हमारा राजपथ हुआ करता था, जिसे अब हम कर्तव्य पथ कहते हैं, कर्तव्य पथ, इस कर्तव्य पथ में इनके नाटक का जो है वो मंचन किया गया है। इनके जीवनी का एक नाटक, इसकी जीवनी का आधार बनाते हुए एक नाटक का मंचन किया गया है। और ये जो जीवनी के को बना करके आज नाटक का जो मंचन किया जा रहा है, इसका शीर्षक है युग पुरुष raja ram mohan roy. यहाँ पर लिख दे रहा हूं मैं, युग पुरुष, युग पुरुष राजा राम मोहन। और इस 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 नाटक का जो जो शीर्षक है, टाइटल जो है, इसका जो थीम होगा, इसका जो विषय होगा, वो होगा नारी सम्मान। क्योंकि मैंने आपको बताया ना, इन्होंने स्त्री दशा के सुधार के बारे में बहुत काम किए। आपको लगता है कि अंग्रेजी ये सीख रहे हैं, आपको लगता है कि अंग्रेजों की ये नौकरी कर रहे हैं, आपको लगता है कि ये विदेश यात्रा कर रहे हैं, आपको लगता है कि इनके राजा महाराजा से संबंध हैं, तो ये क्या किसी आम जनता को समझेंगे? आपको लगता है कि खुद तीन तीन शादी करे बैठे हैं, आपको लगता है कि इनकी भाभी ने खुद सती प्रथा करी हुई है, का पालन किया हुआ है, आपको लगता है कि ये एक पुरुष हैं। मतलब वो सारी चीजें जो इन सब चीजों के विरोध के लिए दिखनी चाहिए वो इनके समक्ष दिख रही हैं, लेकिन वो इन सारी चीजों से नाता तोड़ते हैं और इन सब में सुधार लेकर के आना चाहते हैं। ये करने की हिम्मत सब में नहीं हो सकती और इसीलिए सबको आधुनिक भारत का राष्ट्र निर्माता नहीं कहा जा सकता और इसीलिए सबको भारतीय पुनर्जागरण का जन्मदाता नहीं कहा जा सकता। किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में आप रिफॉर्म कर सकते हैं, आप धार्मिक सुधार ला सकते हैं, आप सामाजिक सुधार ला सकते हैं, आप शैक्षिक सुधार ला सकते हैं, आप राष्ट्रीय सुधार ला सकते हैं, आप आंदोलन ला सकते हैं, आप जातिगत सुधार ला सकते हैं, लेकिन सब एक साथ कैसे ला सकते हैं? ऐसे इनके द्वारा ऐसे लाया जा सकता है। और इसी चीज को नारी सम्मान टाइटल के रूप में, थीम के रूप में, युग पुरुष raja ram mohan roy के टाइटल के रूप में पांच छह नवंबर नवंबर 2022 को इसका मंचन किया गया, कर्तव्य पथ का नाट्य मंचन किया गया। और ये नाट्य मंचन जो है raja ram mohan roy लाइब्रेरी जो फाउंडेशन है, जो यहां पर मैंने आपको बताया, raja ram mohan roy, raja ram mohan roy library library foundation foundation इसके द्वारा किया गया है। ठीक है, इसमें बहुत अच्छे अच्छे कोरियोग्राफर्स और लगभग लगभग 40 कलाकार जो है इसमें शामिल किए गए थे जिन्होंने इसका मंचन किया हुआ है और पूरी लाइफ की जीवनी जो है इसमें बताई गई है। तो आई होप कि आपको इनके बारे में पढ़ करके, सुन करके, समझ करके बहुत ज़रूर अच्छा लगा होगा। अब मैं चाहता हूं कि आप सब लोग इस प्रश्न को लिख करके प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चन है, raja ram mohan roy आधुनिक भारत समाज के या भारतीय समाज के प्रथम पथ प्रदर्शक एवं निर्माता थे।
समालोचनात्मक व्याख्या करनी है आपको, और इसकी व्याख्या करके आप हमें टेलीग्राम पर भेज सकते हैं, ठीक है, या फिर ये एड्रेसेस हैं यहाँ पर आप हमको भेज सकते हैं, ठीक है। आप ये टेलीग्राम है Virad Dubey ज़ीरो वन, आप वहाँ पर सर्च कर सकते हो, या फिर आप हमें इन जगहों पर भी अच्छा सा बढ़िया सा पेज में लिखिए और लिख करके इसका पीडीएफ बना करके, ज़रूर पीडीएफ बनाइएगा, इसका पीडीएफ बना करके आप हमें फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम या फिर आप इस पते पर ईमेल आईडी भी भेज सकते हैं, ठीक है। तो मैं देखूंगा और कुछ अगर उसमें सुधार की ज़रूरत होगी तो ज़रूर आपके प्रति आपके समक्ष सुधार लेकर के आऊँगा। आशा करते हैं कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। इसी उम्मीद के साथ कि आप इनके जीवन से सीखते हुए तमाम सारी चीज़ों को अपने जीवन में साकार करने का प्रयास करेंगे, निडर रहेंगे और समाज सुधारक के एक पथ के ऊपर चलने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।